मेरे खुद के फेवरेट, आपके फेवरेट, भोजपुरी इंडस्ट्री के फेवरेट khesari lal yadav जी। ये हम Aashiqui किया है, उनको भी पता है कि हम Aashiqui कर रहे हैं, तो फिल्म का कॉन्सेप्ट ऐसा था जिसके लिए हमने किया है। बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट था। शादी होने वाली होती है बट मैं फैमिली की चॉइस मैं होती हूँ, बट खेसारी जी की चॉइस आम्रपाली दी होती है। तो आम्रपाली जी अ, के साथ शादी होती है और उसके बाद उनका स्ट्रगल होता है।
नमस्कार, मैं नीजू और स्वागत करता हूं आप सभी का अपने चैनल भोजपुरी गॉसिप पे। तो जी हाँ, चटपटी और मज़ेदार बातें हमेशा करता हूं और आज पहुंच चुका हूं पटना से दिल्ली। और दिल्ली में पता है कौन सी, दिल्ली में ब्यूटी को पकड़ा हूँ, दिल्ली वाली ब्यूटी को, यानी कि हमेशा बवाल इंटरव्यू होता है और जब भी इंटरव्यू होता है ना धमाल मचाता है। कभी लिट्टी चोखा बेचती हुई नजर आती है तो कभी खुले आम इलाहाबाद की गलियों में Aashiqui करते हुए, वो भी khesari lal yadav के साथ। और वही Aashiqui के लिए मैं पकड़ा हूँ कि आपकी Aashiqui कितनी ज़्यादा मज़ेदार हो रही है। तो जी हाँ, Shruti Rao का स्वागत करते हैं अपने चैनल पर। सब स्वागत है मैम।
थैंक यू सो मच। कैसे हैं आप?
बस बढ़िया है, आप कैसे हैं?
मैं ठीक हूँ।
सबसे पहले तो दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं।
आपको भी दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं एंड मेरे जितने दर्शकगण देख रहे हैं आप सबको दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं।
मैडम मेरा गिफ्ट कहाँ है?
आपका गिफ्ट अभी आप आए मेरे लिए मुझसे सबसे बड़ा गिफ्ट।
ये बात हो गई भाई साहब, हमें कोई गोली दे दी है मैडम जी। <laughs> मैम, लिट्टी चोखा बेच रही थी।
लिट्टी चोखा बेच नहीं रही थी। लिट्टी चोखा में कॉन्सेप्ट का उस फिल्म का हिस्सा हूँ मैं और लिट्टी चोखा से रिलेटेड जो भी जितने लोगों ने काम किया है सब कुछ ना कुछ कर रहे हैं, बट बेच कोई नहीं रहा है, लिट्टी चोखा खा ही रहे हैं आप लोग।
हाँ, वही बात है ना कि खा रहे हैं या बेच रहे हैं, मतलब बेचते बेचते उसके बाद फिर आप इलाहाबाद पहुंच गई और खेसारी जी के साथ Aashiqui, खुले आम वो भी।
हाँ हाँ, खुलेआम करना बहुत ज़रूरी था बिकॉज़ आप सब देखेंगे तभी तो अप्रिशिएट करेंगे। और वो खुलेआम जो Aashiqui किया है वो स्क्रीन के लिए किया है, नॉट अ रियल लाइफ के लिए। तो स्क्रीन के लिए जो किया है वो आप लोग देखिएगा थिएटर में जाके, थिएटर में आप लोगों को देखने मिलेगा। बहुत ही प्यारा कॉन्सेप्ट है, बहुत ही अच्छी फिल्म बनी है। उसमें उस फिल्म के प्रोड्यूसर प्रदीप के शर्मा जी हैं, डायरेक्टर पराग पाटिल जी हैं एंड सह निर्माता अनीता शर्मा जी हैं। सेकंड हीरो तो आप लोग जानते ही हैं, मेरे खुद के फेवरेट, आपके फेवरेट, भोजपुरी इंडस्ट्री के फेवरेट khesari lal yadav जी एंड आम्रपाली दी। मैं, हम तीनों का कुछ तिगड़ी देखने मिलेगा। बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट है, बट ज़रूर पता चलेगा आप लोग को ये चीज़ कि Aashiqui मिली किसको है। इसके लिए आप लोगों को थिएटर जाना पड़ेगा छठ पूजा के शुभ अवसर पर।
छठ पूजा के शुभ अवसर पर तो जाएंगे, लेकिन आप जब खुलेआम Aashiqui करते हैं तो कई लोग पूछते हैं, नहीं मैं सिंपल सी बात है, आप बाइक पे चेसिंग करते हुए जाते हैं, ये क्या है? ये खेसारी जी के प्यार है या फिर कई लोग पूछते हैं ना comment में कि नई लड़की कौन है, ये इस तरीके से खुलेआम Aashiqui, भाभी जी बुरा मान जाएंगे तो?
अरे तो खु, खु, जो खुलेआम Aashiqui किया है उनको भी पता है कि हम Aashiqui कर रहे हैं, तो फिल्म का कॉन्सेप्ट ऐसा था जिसके लिए हमने किया है, बहुत प्यारा कॉन्सेप्ट था। और हाँ, ये आपने सही बोला। और उस जो आप बाइक की बात की है उस चीज़ से तो रिलेटेड एक मेरे पास एक मेमोरी है जो मैं शेयर करना चाहूँगी अपने दर्शक से।
जी।
हम लोग शूट कर रहे थे तो हमारा इलाहाबाद में ही एक पहाड़ी टाइप मतलब इलाका था, तो वहाँ पे हम लोग शूट कर रहे थे।
हम्म।
हमारा बाइक का कुछ सीक्वेंस था, गाड़ी स्लिप कर गई सडनली, गाड़ी स्लिप कर गई और गाड़ी स्लिप करी नहीं और इधर खाई था।
हम्म हम्म। हम्म।
खेसारी जी ने कैसे कैसे करके उसको मैनेज किया, देन वरना हम दोनों बहुत बुरी तरीके से गिर जाते।
हम्म।
वो इंसिडेंट बाइक के नाम से जब आपने बोला तो, तो वो मेमोरेबल है। जब भी बाइक वाला फ़ोटो या कुछ भी मतलब देखती हूँ तो फिर लगता है कि यार श्रुति ये चीज़ ये सीन हुआ था। ऐसे ऐसे करते करते हम लोग लिटरली जस्ट इधर खाई और फिर हम लोग बचे बहुत अच्छे तरीके से बचे। और फिर बचने के बाद वो खेसारी जी का फॉल्ट नहीं था ना किसी चीज़ का फॉल्ट था, बाइक का फॉल्ट था। बाइक में ब्रेक नहीं लग रहा था।
बाइक में ब्रेक नहीं लग रहा था। तो मैं एक बात बताइए, जब Trailer आता है, Trailer आता है तो Trailer में आप जो शेड है, जो खेसारी जी का कई सारे शेड दिखाए गए हैं, एक में तो सनकी दिख रहे हैं, एक में तो ऐसा लग रहा है कि भांग धतूरा पी के एकदम फुल नशे में है, और एक में एकदम रोमांटिक किलर दिख रहे हैं। तो आप कौन से वाले लुक में उनके साथ एडजस्टेबल हैं?
मैं बुथ बुथ मुझे तो अ, सबसे बड़ी बात कि उन्होंने अ, मतलब जो उनका कॉन्सेप्ट था, जो हमारे Aashiqui का कॉन्सेप्ट था, इसमें वो पहली बार मुझे मतलब बहुत ही प्यारे लगे हैं।
हम्म। हम्म।
उनके तीनों शेड मुझे बहुत अच्छे लगे और मेरे सामने शूट हुआ है तो मैंने तो देखा है, बहुत ही प्यारे लग रहे थे वो जो लाइक उनका जो बाहुबली टाइप वाला है या फिर रोमांटिक है वो तो इससे पहले तो वो जो है वो है ही, बट इसमें खेसारी जी कुछ अलग है, तो मुझे तो उनके सारे शेड्स पसंद आए।
हम्म।
इवन चाहूँगी कि आगे उनके साथ जो भी काम करूँ ऐसे किसी डिफरेंट शेड्स में वो हमारे साथ आए।
Trailer में आप शादी करने वाले होते हैं, बाजी कोई और मार जाती है, फिर से वही सवाल है।
हाँ, एक्चुअली होता यही है, आ, वो तो रिवील हो ही गया है, बट छुपाने की बात ही नहीं है, थिएटर में जाएंगे तो भी देखने मिलेगा। शादी होने वाली होती है बट मैं फैमिली की चॉइस मैं होती हूँ, बट खेसारी जी की चॉइस आम्रपाली दी होती है। तो आम्रपाली जी आ, के साथ शादी होती है और उसके बाद उनका स्ट्रगल होता है एंड मेरा स्ट्रगल मेरा इधर होता है। जाहिर सी बात है एकदम से कोई चीज़ लेके चला जाएगा तो बुरा तो लगेगा ना। तो जो उस फिल्म में जो Shruti Rao प्ले की है तो Shruti Rao को बुरा लगा है एंड उसकी फैमिली को भी बुरा लगा। बहुत बड़ी बेइज्जती हुई ना अगर कोई लेके चला गया शादी वाले दिन सब कुछ खत्म हो गया।
भाई साहब सिंपल सी बात है कि Shruti Rao जी को अभी भी बहुत दिल की तन्हाई में इंतज़ार कर रहे हैं खेसारी जी का। मैम
ऐसा कुछ नहीं <laughs> ये फंसाते हैं हमेशा। <laughs> दिल्ली में भी फंसा रहे हैं यार। मेरा जन्मभूमि है यार तो छोड़ दो।
नहीं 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 मैम एक बात बताइए कंट्रोवर्सी नहीं होगा तो इंटरव्यू देखने में मज़ा कैसे आएगा? चटपटी नहीं होगी। मैम एक बात बताइए खेसारी जी के साथ काम करना क्योंकि आप बैक टू बैक दो फ़िल्में आपने कर लिया एक्सपीरियंस क्या है? क्या है? एक्सपीरियंस मतलब काम करने में कितना ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता है? क्या मज़ेदार कुछ बातें करें?
खेसारी जी बहुत अच्छे आर्टिस्ट हैं एंड बहुत ही कोऑपरेटिव आर्टिस्ट हैं।
हम्म, हम्म,
उनके साथ आगे और भी फ़िल्में करूँगी कॉन्सेप्ट सुन रहे हैं हम लोग।
हम्म, हम्म।
इवन अच्छे आर्टिस्ट हैं, उनके साथ काम करके अच्छा लगता है अच्छा एक्सपीरियंस था उनके साथ। इवन यादगार मेमोरेबल भी चीज़ें हैं मेरे पास। जैसे हम लोग सेट पे मस्ती करते थे, चिल करते थे, वो हमेशा गाने गाते थे अपने, उनको सेट पे कभी शांत नहीं देखे, देखा मैंने। तो मेरा तो उनके साथ का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है, कोऑपरेटिव आर्टिस्ट है।
तो Aashiqui को लेकर क्या कहना चाहेंगे? कब रिलीज़ हो? हालाँकि दर्शकों को पता है लेकिन एक बार फिर से आप अपने तरह से एक अंदाज में हो जाए Shruti Rao की तरफ़ से।
Aashiqui रिलीज हो रही है आप सबके अपने नज़दीकी सिनेमा घरों में छठ पूजा के शुभ अवसर पर। तो
फ़िल्म के जो प्रोड्यूसर साहब हैं प्रदीप भैया उनके बारे में किस तरीके क्योंकि वो बजट काफ़ी ज़्यादा हाई बजट के खर्चा करते हैं तो उनके बारे में कुछ आप कहना चाहेंगे?
उनके बारे में ये कहना चाहूँगी कि उनके जैसे प्रोड्यूसर्स इंडस्ट्री में होने चाहिए and he is so nice person and वो सारे आर्टिस्टों को कॉपरेट करते हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं, उनकी फैमिली बहुत अच्छी फैमिली भी बहुत अच्छी है, सब बहुत सपोर्टिव हैं एंड बैक टू बैक उन्होंने अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट्स लेके आए हैं, आगे और भी लेके आ रहे हैं।
हम्म।
इवन uh, उनके बैनर से काम करना भी बहुत बड़ी बात है। बाबा मोशन छोटा मोटा प्रोडक्शन हाउस नहीं है, बहुत बड़ा प्रोडक्शन हाउस है और मेरी तो डेब्यू वहीं से हुई है। <laughs>
फ़िल्म के जो डायरेक्टर साहब हैं पराग पाटिल जी उनके बारे में?
पराग पाटिल जी बहुत अच्छे डायरेक्टर हैं, उनसे पहले भी सीखा था, आगे भी सीखना है, ज़िंदगी भर सीखना है, जब जब काम करेंगे उनके साथ सीखना है। डायरेक्टर है, गुरु तमाम है, उनसे तो हमेशा सीखना है।
तो सिंपल सी बात है पराग पाटिल के साथ जो धमाका होगा ये छठ पूजा पर होगा। आप सभी को बता देता हूँ कि छठ पूजा के शुभ अवसर पर Shruti Rao Amrapali Dubey और khesari lal yadav की Aashiqui है ना खुले आम थिएटर पे जाकर ज़रूर देखना।